नमस्कार, मैं अभी जोधपुर में हूँ। जोधपुर high court bar association के कुछ वकील साहब लोग हमारे साथ हैं। हम चूँकि वकील खुल करके बोलने के माहिर होते हैं, तो हमने सोचा कि कुछ इन वकीलों से ही हम जानना चाहें कि जयपुर, जोधपुर और पूरे राजस्थान का मिजाज क्या कह रहा है। वर्तमान में जो चुनाव हो रहा है उसको लेकर के राजस्थान का मिजाज क्या है, राजस्थान का मूड क्या है, ये समझने की कोशिश करेंगे। अशोक गहलोत सरकार कैसा काम कर रही है और राजस्थान की पब्लिक जो 5-5 साल में बदलाव करती है वो बदलाव चाहती है या फिर वही अस्थायी रूप चाहती है। तो वकील साहब लोगों से हम बात करेंगे। सर, राजस्थान में जो चीज़ें चल रही हैं, आमतौर पर माना जाता है कि 5-5 साल में सरकार बदलती है। इस बार जो सरकार बदलेगी क्या उस परंपरा से बदलेगी या यहाँ पर जनता में आक्रोश, अपना नाम बता करके थोड़ा परिचय देते हुए बताएंगे सर।
नाथू सिंह राठौड़, जैसा अभी आपने अपनी बात में बताया कि सरकार कैसा काम कर रही है उसके ऊपर हमें बताना। तो अगर कोई काम करे तो उसका रिपोर्ट कार्ड होता है, या तो कुछ काम भी नहीं हो रहा है तो उसका रिपोर्ट कार्ड देना उचित नहीं है।
जी जी।
तो वर्तमान सरकार ने 5 साल सिर्फ एक काम किया, अपनी कुर्सी बचाई है, और कुर्सी बचाने के लिए उनको क्या क्या जतन करने पड़ रहे थे वो जतन किए। इसके अलावा कोई भी पब्लिक रेलेवेंट काम नहीं किया है, ना पब्लिक के वेलफेयर। जो जो वादे करके वो आए थे government के अंदर, जो जो पोस्टर लगा के उन्होंने वादा किया था, महिलाओं की सुरक्षा, युवाओं को रोजगार, किसानों को भत्ता, एक भी अपनी शर्त को उन्होंने पूरा नहीं किया। आज क्राइम रिपोर्ट देखें अपन तो नेशनल क्राइम रिपोर्ट ब्यूरो की आप रिपोर्ट देखेंगे तो राजस्थान सबसे ज़्यादा मुकदमे, राजस्थान पूरे राष्ट्र भर में 10 लाख मुकदमे सिर्फ राजस्थान में दर्ज हुए, जो अपने आप में एक बहुत बड़ा ऐतिहासिक रिकॉर्ड है। और मजे की बात उससे भी ज़्यादा, इस 10 लाख में 35,000 मुकदमे सिर्फ महिला अत्याचार से संबंधित हुए, और 35,000 में भी 15,000 मुकदमे सिर्फ नाबालिग बच्चियों के साथ होना। ये आंकड़े मैं बता रहा हूँ जो क्राइम रिपोर्ट की, आप नेशनल क्राइम रिपोर्ट के उसमें से डाटा ले सकते हैं। तो इस तरीके से हर क्षेत्र में प्रथम रहा है राजस्थान क्राइम में, महिला बलात्कार में, और युवाओं को रोजगार के नाम पर एक ढाला नहीं दिया है 5 साल तक। और अभी 6 महीने में इन्होंने फ्री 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 करके और राजस्थान की जनता को मूर्ख बनाने के लिए पुनः अपना वही अभियान चला है, हम फ्री आटा देंगे, हम वो देंगे वो देंगे। राजस्थान की जनता को फ्री फ्री कर कर और स्वावलंबी जनता को पूरा निर्भर बना रहे हैं। हम एक और आत्मनिर्भर होने की ओर जा रहे हैं, राष्ट्र पूरा आत्मनिर्भर होने की ओर जा रहा है, और दूसरी ओर ये आत्मनिर्भर नहीं बनाकर और उसको अपने ऊपर निर्भर बना रहे हैं, फ्री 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 देकर। अभी इन्होंने एक राशन के नाम पर किट देने, मतलब जनता के साथ कितना दुर्व्यवहार इन लोगों के द्वारा किया जा रहा है, बड़ी शर्मनाक घटनाएं हैं। इन्होंने कहा फ्री हम राशन देंगे, और उस राशन में फ्री की राशन में मिर्चें बिल्कुल ख़राब, चीनी की जगह नमक, आटे की जगह मिट्टी, मतलब इस तरह के पैकेट लोगों ने इनके मुंह पे मारे हैं वापस। फिर भी इनको शर्म नहीं, किस मुंह को लेकर कैसे लेकर ये जनता के बीच में वोट मांगने जा रहे हैं, बड़े शर्म का विषय है। राजस्थान की जनता त्रस्त है। राजस्थान की जनता सिर्फ परिवर्तन ही नहीं, एक अपना युग का परिवर्तन करने जा रही है। हम सब मिलकर इस भ्रष्टाचारी और ऐसे लोग जो जिनकी राजस्थान की जनता की परवाह नहीं करते, उन सब लोगों के खिलाफ हम सब मिलकर एकजुट होकर और इस देश में नया परिवर्तन, इस राज्य में नया परिवर्तन लाएंगे। ये हमारा अभियान है।
बिल्कुल जी, वकील बोल रहे हैं क्राइम की बात तो फैक्ट के आधार पर ही बोल रहे होंगे। वैसे वकीलों के लिए तो यदि केसेज आएंगे तो उससे फ़ायदा ही होंगे, लेकिन राज्य सरकार जब यदि राज्य की स्थिति ऐसी हो कि इस लिहाज से बदनाम हो कि सबसे ज़्यादा क्राइम रेट है, तो निश्चित रूप से शर्म की बात तो होती है सर।
निश्चित रूप से शर्म की बात होती है। आप क्राइम रिपोर्ट की बात नहीं करें, इसके अलावा भी बात करें। एक आम व्यक्ति जब थाने में जाता है एफआईआर दर्ज करवाने के लिए, उसके संघर्ष को हम देखते हैं, उसकी पीड़ा को हम देखते हैं, लेकिन सरकार ने कभी नहीं देखा। आज एफआईआर दर्ज कराने के लिए अपने जूती रगड़नी पड़ती है, वहाँ पर एफआईआर दर्ज नहीं होती है। एफआईआर दर्ज तब होती है जब उसके लिए उसको पैसा देना पड़ता है। तो ऐसी विपरीत परिस्थिति है। कॉग्निजेबल ऑफेंस के मुकदमे दर्ज नहीं होते हैं। नंबर ऑफ केसेस के अंदर आदमी तरस जाता है कि मेरी कोई सुनवाई हो, मुझे न्याय मिले, लेकिन उनको न्याय नहीं मिल पाता है क्योंकि पूरा महकमा पुलिस डिपार्टमेंट राजस्थान का भ्रष्ट बन बैठा है। नंबर ऑफ केसेस ऐसे हैं जहां पर आदमी आकर के कोर्ट में हमारे पास आता है, हम इस्तिगासा पेश करते हैं और 156(3 में एफआईआर दर्ज होती है। तो जो 156(3 का आंकड़ा है वो बताता है कि सरकार विफल है, थानों के अंदर सुनवाई है नहीं, पुलिस अपना काम ढंग से नहीं कर पा रही है।